वीडियो को लाइक and सस्क्राइब जरूर करें पार्ट चार अधिक बल्वान कौन? तो आज हम क्या करेंगे? पार्ट चार अधिक बल्वान कौन? तो इसमें किसकी स्टोरी है? किसकी कहानी है? हवा और सूरज की तो ये दोनों आपस में क्या कहरें हैं? कि अधिक बलवान कौन है यानि कि अधिक ताकतवर कौन है तो चलिए पढ़ते हैं शुरू करें चलिए एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई हवा ने सूरज से कहा मैं तुमसे अधिक बलवान किसने कहा हवा ने सूरज से सूरज ने हवा से कहा मुझ में तुमसे ज़्यादा ताकत है अब सूरज ने कहा दिया हवा को इतने में हवा की नजर एक आदमी पर पड़ी तो हवा ने इतने में क्या देखा? एक आदमी, ये देखिए यादमी हवा ने कहा इस तरह बहस करने से कोई फाइदा नहीं है कहने लगी हमें आपस में जगड़ा नहीं करना चीए बहस नहीं करना चीए हमें कोई फाइदा नहीं है जो इस आदमी का कोट उतरवा दे वही ज़्यादा बलवान है उसने कहा यह जो आदमीनी कोट पैनाव है ना, जो इसको उत्रवा देगा ना, वो इस सबसे ज़्यादा ताकत बर है सुरज हवा की बाद मान गया, उसने कहा ठीक है, दिखाओ अपनी ताकत हवा ने अपनी ताकत दिखानी शुरू करे, कैसे करी, तो सुनिए आदमी की टोपी उड़ गई, किस से उड़ी हवा से, पर कोट उसने अपने दोनों हातों से शरीर से लपेटे रखा और जल्दी जल्दी कोट के बटन बंद कर लिए, अब आदमी ने क्या गिया, हवा इतनी ज़्यादा तेज़ती, इतनी तेज़ती, कि टोपी तोड़ गी, लेकिन उसने अपना कोट उड़ने नी दिया, उसके बटन बंद कर लिए जिनों ने अभी तक सस्क्राइब नहीं किया, वो सस्क्राइब और लाइक जरूर कर लें, और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि उन्हें हमारी और वीडियो भी मिलती रहें हवा और जोर से चलने लगी, अब क्या हुआ, हवा और जादा जोर से चलने लगी, अंत में आदमी नीचे ही गिर पड़ा, पर कोट उसके शरीर पर ही रहा अब हवा ठक गई थी क्या हुआ चाहे आदमी भले ही गिर गया लेकिन उसने अपना कोट नहीं उतर नहीं दिया और क्या हुआ उससे हवा ठक गई अब सूरज की बारी आगई सूरज नहीं कहा हवा अब तुम मेरी ताकत देखो अब सूरज शुरू हो गया था कि आदमी ने कहा किया अपने कोट के बटन खोल दिये सूरज की गर्मी और भड़ी वो और जादा गरम होने लगा आदमी ने कोट उतार दिया और उसे हाथ में लेकर चलने लगा सूरज ने कहा देखी मेरी ताकत सूरज ने कहा देखी मेरी ताकत उत्रवा दिया ना कोट हवा ने सूरज को नमशकार किया और कहा मान गई तुम्हारी ताकत को तो हवा ने क्या किया सूरज के आगे अपनी हाथ माल ले धन्यवाद